अनीता जी का ज़बरदस्त सॉरी टू से का एक वीडियो आया है। पूरे दिन में तो उन्होंने कोई वीडियो नहीं डाला, लेकिन उन्होंने रात को वीडियो डाला है, जो कि आपको जो ये मेरा पॉडकास्ट है ये मॉर्निंग में मिलेगा, क्योंकि मैं ये रात को बना रही हूँ। तो अनीता जी ने बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो आकर यहाँ पर बोली और बहुत सारे फ्रस्ट्रेशन अपनी निकाली है, बहुत सारे सवालों के जवाब भी दिए हैं, कुछ रिएक्शन चैनल वालों को धमकाया भी है, लेकिन कुछ कुछ बातें ऐसी थी जो बिल्कुल सर के ऊपर से जा रही थी, मतलब जिनके प्रूफ नहीं है। ये बातें तो करते हैं लेकिन प्रूफ नहीं देते। और हम रिएक्शन चैनल वाले जो भी चीज़ें करते हैं, जो इनके वीडियोस में दोनों तरफ की जो भी वीडियोस आती हैं उनमें जो भी दिए गए सबूत होते हैं उनके बिहाफ पर बात करते हैं। तो ये क्यों नहीं एक व्लॉगर होकर, एक यूट्यूबर होकर ये सारी चीज़ें क्यों नहीं पेश कर देते हैं, जिससे कि लोगों के इनके ऊपर सवाल ना उठे, उंगली ना उठे। तो इनको तो ये सारी चीज़ें पहले कर देनी चाहिए। बसंती की जो रिकॉर्डिंग आई है उसका जो जवाब अनीता जी ने दिया है, चलिए उसी टॉपिक पर बात करते हैं। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको पहले मिले। वीडियो की स्टार्टिंग में ही बहुत ज़बरदस्त गुस्से में नज़र आ रही हैं अनीता जी। बहुत सारी मतलब जैसे हाईलाइट डाल देते हैं ना, उस हाईलाइट में बहुत सारी चीज़ें बोल रही हैं। अब पता नहीं, क्योंकि मैं उनको बहुत ज़्यादा डीपली फॉलो नहीं करती और बहुत टाइम से फॉलो नहीं करती, तो मुझे नहीं पता इनके बेटा बहू की क्या मैटर है और किसने उनके ऊपर सवाल उठाए हैं। हम जो बात करते हैं, यानी कि मैं जो बात करती हूँ वो मैं बात करती हूँ करंट वीडियो पे, जो करंट वीडियो इनके आ रहे हैं, जो इनकी तरफ से वीडियो आ रही हैं और या फिर बसंती जी की तरफ से जो भी वीडियोज़ आ रही हैं, जिसमें मुझे बात करने के लिए सबूत मिलते हैं, जिसके बिहाफ पर मेरा रिएक्शन होता है। जिस चीज़ के लिए मुझे गलत लगता है तो मैं बसंती जी के लिए भी गलत कहती हूँ, और जिस चीज़ के लिए मुझे अनीता जी की तरफ से लगता है मैं उनके लिए भी कहती हूँ। हाँ, मैंने इस चीज़ के लिए भी सवाल उठाए थे कि अगर ये सारी ननदों को बुलाकर अपनी वीडियो में सफाई पेश करने का मौका देती हैं या फिर उनको इंटरफेयर करने का घर में मौका देती हैं, तो जब उनके साथ कोई नहीं है तो उनके भाई जब आ रहे हैं तो उनको बाहर वाला ना बोला जाए। हाँ, ये बिल्कुल करेक्ट कहा अनीता जी ने कि घर की जो बेटियाँ होती हैं, जो ननदें होती हैं, वो घर की बेटियां होती हैं। बिल्कुल करेक्ट कहा आपने। तो जैसे वो घर की बेटियां हैं तो उनको कम से कम बड़ापन दिखाना चाहिए और प्लस उनको दोनों को सपोर्ट करना चाहिए। एक भाई है, अच्छा है, सक्षम है, बच्चे बड़े हो गए हैं, जिम्मेदारी कम है। एक छोटा भाई है जो अब है ही नहीं इस दुनिया में, उसकी भाभी जो मतलब उनकी वाइफ हैं वो विडो हैं, बच्चे छोटे हैं, पिताजी उनके साथ में हैं, तो देखा जाए तो एक तरीके से मजबूर भी हैं जो दिखाई देते हैं, ऑब्वियसली दिखाई देते हैं। लेकिन जहां अनीता जी ये कहती हुई नज़र आई हैं कि वही वो, पहले मैं इस टॉपिक पर बात करूंगी जो उन्होंने ननद का मुद्दा लेकर आई थी। तो अनीता जी आप बिल्कुल सही कह रही हैं, मैं आपकी बात से पूरे एग्री करती हूँ कि आपने कहा कि जो ननदें हैं वो इस घर की बेटी हैं, वो इस घर का हिस्सा है, वो इस घर की बड़ी बेटियाँ हैं।
अगर वो घर की बड़ी बेटियां हैं तो क्या उनका माँ बाप पे या माँ बाप की किसी भी चीज़ के लिए कोई अधिकार नहीं बनता है? क्या उनका कोई फ़र्ज़ नहीं बनता है? अगर पिताजी ने उनसे चालीस हज़ार रुपये लिए थे और उन चालीस हज़ार रुपये में से उन्होंने तीस हज़ार रुपये लौटा पाए क्योंकि वो सक्षम थे सिर्फ तीस हज़ार रुपये लौटाने में, तो क्या वो दस हज़ार रुपये नहीं छोड़ सकती थी कि वो भी मेरी माता जी के ऐसे वक्त में काम आए थे जब माता जी के लास्ट रिचुअल किए जा रहे थे, जिसमें जिसकी वजह से पिताजी ने उनसे उधार लिया था। बताइए ना अनीता जी, इसमें कहाँ ये सवाल गलत है? तो प्लीज़ अगर ये वीडियो आप सुन रहे हो तो इसका रिप्लाई ज़रूर दीजिएगा कि अगर वो घर की बेटियां हैं और घर की बेटियों पे माँ बाप का भी उतना ही हक होता है जितना घर पर होता है, तो अगर माँ और बाप में से किसी के साथ भी ऐसा कुछ हो गया और उनमें से पिताजी को अपनी वाइफ के लिए जो लास्ट रिचुअल होते हैं वो सब कुछ करने के लिए पैसा चाहिए था, यानी कि उनको हेल्प चाहिए थी, तो आप अग, आप पहली बात तो आपको करना चाहिए था, आपको लाला जी को करना चाहिए था, लेकिन हमें नहीं पता आपने और लाला जी ने क्यों नहीं हेल्प की, क्योंकि आप तो इस लायक हैं, आप तो सक्षम हैं इस लायक कि आप जो है चालीस हज़ार रुपये एक मिनट में खर्च कर सकते हैं, तो फिर आपके पिताजी को वो लोन लेना नहीं पड़ता, यानी कि उधार लेना नहीं पड़ता घर की बेटियों से। लेकिन अगर घर की बेटियों ने दे भी दिया तो पूरे हक से देना चाहिए था कि कोई बात नहीं है, इसको आप लौटाना नहीं, मेरी भी तो वो माता जी थी ना। तो ये क्या बात हुई, इंटरफेयर करने के लिए तो घर की बेटियां हो गई, और जहां पिताजी के लिए खर्च करने वाली बात हुई या पिताजी की हेल्प करने वाली बात हो गई तो वो शादीशुदा अपने घर की बेटियां हो गई। ये बात तो भाई समझ में नहीं आई हमें। एक तरफ तो घर की इज्जत की बात करती हैं और दूसरी तरफ फिर ये कहती हैं, बड़प्पन ना दिखाते हुए भी ये कहती हैं कि भाई अब एक एक चीज़ यहाँ पे सोशल मीडिया पे अपलोड होगी। चलो मैंने माना कि उन्होंने जो चीज़ें हैं वो बताई, वो अपलोड की, सुनाई है, जो कुछ कहा। आपने कहा कि वो आधी अधूरी रिकॉर्डिंग सुनाई गई थी और घर की इज्जत को वो नीलाम कर रही है, वो घर की इज्जत को ख़राब कर रही है। तो आप तो बड़े हो, आप तो कम से कम छुपा सकते थे। अगर आपकी ऑडियंस आपको, जैसे आप कह रहे हो कि मैं आठ दस साल से यूट्यूब पे काम कर रही हूँ, तो मैं जो भी कुछ बताऊंगी मैं अपनी उस ऑडियंस के लिए बताऊंगी जिस ऑडियंस को मैं इतने सालों से वो मुझे देखते आ रहे हैं। अगर वो आपको इतने सालों से देखते आ रहे हैं तो डेफिनेटली आप पर इस बात के लिए ट्रस्ट भी करेंगे, तो आपको सफाई देने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कोई अगर किसी को दस आठ दस साल से देखता आ रहा है तो डेफिनेटली उसके बारे में पूरा यकीन रखता होगा कि नहीं, इस बंदे के बारे में जो भी कुछ बोला जा रहा है वो गलत है, क्योंकि हम इसको डे वन से फॉलो कर रहे हैं। तो फिर तो आपको सफाई देने की ज़रूरत ही नहीं है। तो क्यों आप अपने घर की बदनामी कर रहे हो पुरानी बातों को यहाँ पर लेकर आकर? अब देखिए, जो आपने कहा है उसी के बिहाफ पर हमारी भी ये सवाल उठ रहे हैं, तो प्लीज़ मत कीजिए ये, क्योंकि अगर आप भी ये सारी चीज़ें लेकर आओगे, उन्होंने किया गलत किया, चलो मैंने आपकी बात को माना कि वो घर की इज्जत को ख़राब कर रहे हैं और उन्होंने घर की इज्जत को सोशल मीडिया पर ले आए हैं, तो आपने भी तो बड़प्पन नहीं दिखाया कि बड़े होने के नाते आप बड़े, लाला जी बड़े, दोनों तीनों चारों ननदे बड़े, तो लेकिन फिर भी आप में से किसी ने भी बड़प्पन नहीं दिखाया कि घर की इज्जत को इस तरह से बदनाम मत करो, इस तरह की वीडियो ना डालो। कोई ऐसी वीडियो बनाते ना, क्योंकि कैमरा तो आपके पास भी है, तो जब वो चीज़ें रिकॉर्ड हो रही हैं, जो चीज़ें बसंती जी के चैनल से हमें सुनने को समझने को मिली थी, वो तो हम आपके चैनल से सुनने समझने को भी मिल सकती थी। तब उस दौरान आपका कैमरा क्यों नहीं उठा जब वहाँ पर वो सारी बातें हो रही थी जिसका आप ये दावा कर रहे हो कि आधी अधूरी बातें हैं? तो फिर पूरी रिकॉर्डिंग आप सुना दीजिए, तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। कहती हैं तुम जो अब माफ़ी मांग रहे हो, अब आती है माफ़ी वाली बात। तो माफ़ी वाली बात अनीता जी आप शायद भूल जाती हैं, खुद ही आप अपना व्लॉग बनाती हैं, खुद ही उसमें बहुत सारी बातें बोलती हैं और खुद ही फिर भूल जाती हैं। माफ़ी मांगने वाली बात पहले सबसे पहले आपने उठाई थी कि ये माफ़ी मांगेंगे पैरों में झुक कर, और वो जो रिकॉर्डिंग थी वो भी हमने सुनी थी। लेकिन अब आप ये कह रही हो इस रिसेंट वाली वीडियो में कि तुम्हारे माफ़ी मांगने से क्या हमारी जो इज्जत है वो धुल जाएगी। अच्छा अनीता जी, तो बताइए फिर कैसे इज्जत धुलेगी? ऐसे तो नहीं धुलेगी जैसे आप कह रहे हो कि अब एक एक चीज़ सोशल मीडिया पर लेकर आऊँगी मैं, अब मैं सारी चीज़ें बताऊँगी, और जितनी बताई भी हैं उससे क्या इज्जत रह जाएगी? आपने अपनी मरी हुई माता जी की जो भी बातें बताई हैं कि उनके शरीर से कुछ निकल रहा था, ये निकल रहा था, वो निकल रहा था, भाई जो इस दुनिया से चले गए हैं क्यों बेकार क्यों उनकी इज्जत भी ख़राब कर रहे हो? ये बातें तो हमें बसंती जी के चैनल से देखने को सुनने को नहीं मिली कि वो ऐसी भी कुछ बातें थी कि उनके शरीर से कुछ निकल रहा था, या वो मुक्त होना चाहती थी, या वो परेशान हो रही थी, या वो यहाँ से भागना चाहती थी, या वो किचन में जाना चाहती थी, या उनका चिकन मटन खाने का मन हो रहा था। अच्छा भाई, देखा जाए तो लॉजिक तो मुझे अनीता जी की बातों में भी लगा कि हाँ उन्होंने जो है ये खाने की इच्छा थी क्योंकि उनके आखिरी दिन थे। पर आप एक बात बताओ, किसी को पता है कि किसका कौन सा आखिरी दिन है तो आप उनको आखिरी दिन समझकर खिला रहे हो? अगर कोई बीमार है और डॉक्टर ने उनको परहेज़ का खाने को बोला है तो परहेज़ का खाने के लिए तो इसलिए बोलते हैं ना कि जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा ज़िंदगी वो बचा सकें या उनको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम होने से उनको सेफ रख सकें। और आप कह रहे हो कि क्या डॉक्टर ने जवाब दे दिया था कि अब आपकी माताजी की ज़्यादा दिन की ज़िंदगी नहीं है, जिसकी वजह से आप उनको उल्टा सीधा सब तरह का खिलाना शुरू कर दिया था। यानी कि ये तो देखो वो जितना बीमार थी और वो बीमार होने की वजह से आप खुद कह रहे हो कि वो चारपाई पे ही सब चीज़ें करती थी, पॉटी शूशू सब चीज़ें चारपाई पे करती थी। तो क्या ऐसे में उनको इस तरह का फूड खिलाना क्या लाजमी था, क्या ज़रूरी था? क्या वो आपकी नज़र में बिल्कुल सही था कि नहीं उनको चिकन खाने का मन था तो हमने उनको चिकन खिलाया था, जबकि वो खुद अपने आप से ना टॉयलेट जा सकती हैं, ना पॉटी जा सकती हैं, ना कुछ जा सकती हैं। तो क्या डॉक्टर ने ये चीज़ें बोल दी थी कि अब इनको ज़्यादा दिन की ज़िंदगी नहीं है, इनको जो कुछ खाना पीना है वो उसको खिलाओ पिलाओ? हमने तो भाई यही देखा है कि अगर कोई पेशेंट होता है और डॉक्टर उसको परहेज़ का खाने के लिए बोलता है तो इसलिए बोलता है जिससे कि उसकी आगे की ज़िंदगी को और ज़्यादा सेफ़ किया जा सके, जिससे कि उसको अच्छा पोषण वाला खाना मिल सके, जिससे कि उसको आगे जाके और तकलीफ़ ना हो, उसकी तकलीफ़ ना बढ़े और तकलीफ़ धीरे धीरे कम हो जाए। इसलिए पौष्टिक खाना खाने के लिए बोला जाता है। सेमी लिक्विड हो गया, लिक्विड हो गया, खिचड़ी हो गया, कम घी तेल का हो गया, कम घी मसाले का हो गया। लेकिन अनीता जी आपकी बातों से तो कोई लॉजिक नज़र नहीं आ रहा है इसमें। या तो आप ये खुलकर बताइए कि डॉक्टर ने ये कहा है कि भाई अब माता जी की ज़्यादा दिन की ज़िंदगी नहीं है, उनको जो खाना पीना है वो खिला दो जिससे कि ये किसी भी चीज़ से महरूम होकर इस दुनिया से ना जाएँ। अच्छा अनीता जी, एक चीज़ और मुझे पूछनी थी कि आपको उन लोगों से प्रॉब्लम है जो आपको कमेंट कर रहे हैं या उन लोगों से प्रॉब्लम है जो रिएक्शन चैनल बना रहे हैं, यानी कि जो सवाल उठा रहे हैं? क्योंकि कभी आप कहती हो कि रिएक्शन चैनल वाले हैं, कुछ एक आध दो रिएक्शन चैनल वाले हैं, और कभी आप कहते हो कि एक दो लोग कमेंट करने वाले हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा जनता तो आपके साथ में है, तो आपको सफाई देने की ज़रूरत ही नहीं है। हाँ, रही बात रिएक्शन चैनल वालों की, तो रिएक्शन उसी बिहाफ पर दिया जाता है जिस चीज़ों के अपलोड आप करते हो और उसमें कुछ भी चीज़ें सबूत होती है। जैसे कि बसंती जी की तरफ से जो वीडियो आई थी, जो गोलू ने वीडियो डाली थी, डेफिनेटली उसमें कोई भी बंदा होगा तो वो इस चीज़ को देखेगा कि उसमें आपकी वीडियो की तरफ से, आपकी मेल आईडी की तरफ से उसमें कॉपीराइट स्ट्राइक साफ-साफ आया हुआ था। जिस चीज़ को जो सामने से दिख रहा है, पढ़ने में आ रहा है, समझ में आ रहा है कि किसने क्या किया है और जो वो बोल रहा है उसको वो वेरीफाई भी करता है सबूत, तो क्यों ना कोई भी उस चीज़ पे यकीन करेगा। आप मुझे बताइए, आपने ये चौंतीस मिनट की वीडियो डाल तो दिया अनीता जी, लेकिन आपने एक बार भी उसमें ये क्लियर नहीं किया कि हमने स्ट्राइक दी है और हमने क्यों दी है। लेकिन उसका आपने क्या कहा रिप्लाई में कि कोई उठा के किसी को अंबानी बना के दिखा दो। तो पहली बात तो अनीता जी वो अंबानी नहीं बने हैं, ठीक है। और दूसरी बात, अगर आपने ये किया भी था, मैं तो पहले से कहती आ रही हूँ और हर पॉडकास्ट में बोलती हूँ, आप बड़े हो घर के, अब आपके देवर भी नहीं रहे हैं, उन बच्चों के पास कोई और सहारा भी नहीं है, तो बड़प्पन दिखाइए ना। और उन्होंने जो भी आपके चैनल पे पहले काम किया, उससे उन्होंने जो भी एक्सपीरियंस लिया, उससे उनको खाने कमाने दीजिए। तो इसमें ताना मारने वाली क्या बात हो गई, उसमें ये कहने वाली बात क्या हो गई कि किसी को उठा के आप सड़क से, ये तो गुरूर वाली बात हो गई ना कि आपने किसी को सड़क से उठा के अंबानी बना दिया। ना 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 ना, अंबानी वो भी नहीं बने हैं। जैसे आपने मेहनत की है वैसे उन्होंने भी मेहनत की है। हाँ, मैं इस बात को डिनाई नहीं कर रही हूँ कि डेफिनेटली आपने, मैंने पहले भी हमेशा अपने पॉडकास्ट में ये बोला है कि आपने चैनल क्रिएट किया, आपने उनसे कंटेंट क्रिएट करवाया, तो उनकी भी मेहनत है और आपकी भी मेहनत है। आपने अपलोड किया है, एडसेंस भी संभाले हैं, भागा दौड़ी भी की है, तो फिफ्टी परसेंट कम से कम उनको दे दिया होता, और चलिए फिफ्टी परसेंट भी नहीं, कम से कम उनकी मेहनत का दे दिया होता। मैंने तो एग्जाम्पल दिया है कि अगर आप महीने के चालीस हज़ार रुपये उससे कमा रहे थे तो चालीस की जगह दस हज़ार रुपये उनको दे दिए होते, तीस आप रख लिए होते, क्योंकि सब कुछ आप मैनेज कर रहे थे। लेकिन वो भी नहीं हुआ था। अब क्योंकि गोलू सबके सामने वीडियो बनाकर प्रूफ के तौर पर वो सारी चीज़ें बता रहा है कि हमें दो हज़ार रुपये दिए जाते थे, उसके बारे में तो आपने एक बार भी नहीं बोला। आपने रिकॉर्डिंग के बारे में डेफिनेटली बोला, और वो भी वो जो रिकॉर्डिंग थी आपने कहा है आधी अधूरी है, तो प्लीज़ आप पूरी रिकॉर्डिंग अपलोड कर दीजिएगा तो हमें भी पता चले कि बसंती लोगों को कितना बेवकूफ़ बना रही हैं। क्या रियली में उन्होंने काट कर वीडियो जो है अपलोड किया है, रिकॉर्डिंग अपलोड किया है और उन्होंने पूरी बात दुनिया को बताई ही नहीं है? तो प्लीज़ आप बताइए पूरी बात क्या है। लेकिन मैं तो फिर भी यही कहूँगी कि बताने के लिए आपके पास बहुत सारी चीज़ें कम होती हैं। जैसे कि आपके बेटे ने सरासर ये कहा था कि हमारे पास सबूत है, हर चीज़ के कर्म कांड के सबूत है, हर चीज़ के प्रूफ है कि क्या घिनौना काम किया गया था, क्या कर्म कांड किया गया था, उस सब चीज़ की रिकॉर्डिंग हुई है। और अनीता जी, जब आपके बेटे ने वो रिकॉर्डिंग और ये जो बल्ब था वहाँ से निकाला था और उसमें से वो जो कार्ड वगैरह सब कुछ निकाले थे, तो वो सब में दिखाई दे रहा था कि एक सौ अट्ठाईस जी बी मेमोरी कार्ड में कितनी ही रिकॉर्डिंग हो जाएगी। ये तो ऑब्वियसली सबको पता था। तो आपके पास कोई ज़ीरो रिकॉर्डिंग नहीं है, क्योंकि अगर आपके पास रिकॉर्डिंग होती तो डेफिनेटली आप उसका यूज़ करती और अपने केस के लिए और भी ज़्यादा मजबूताई हो जाती है आपके केस के लिए, लेकिन वो है ही नहीं आपके पास। अगर होता तो सबसे पहले आप अपलोड कर दे। और रही बात कंप्लेन करने की, तो कंप्लेन करने के लिए आप पहले गए थे। अगर आपके साथ ये सारी चीज़ें हुई थी तो क्या वहाँ पे चार छः लोग आपके घर कुनबे वाले नहीं हैं, घर खानदान वाले नहीं हैं? क्या ये चारों नंदों को बिठा के आप ये सारी बातें नहीं कर सकते थे? क्या गांव समाज को बिठा के ये सारी बातें नहीं कर सकते थे? क्या पंचायत में ये सारी बातें नहीं हो सकती थी? तो कंप्लेन करने के लिए पहले आप पहुंचे थे और काउंटर कंप्लेन में फिर इनकी तरफ से कंप्लेन हुई है। मैं तो हम पहले से ही कहती आ रही हूँ कि जिस तरह से बसंती जी ने ये इसको मैनिपुलेट करके कंप्लेन की गई है वो सरासर गलत की। मैं तो आज भी इस बात को ही बोल रही हूँ कि मुझे नहीं लगता कि लाला जी ने और बच्चों ने इस तरह से किया होगा, लेकिन ये होता है बदला। जब सामने की तरफ से कोई एक चीज़ होती है ना, तो दूसरे आदमी भी फिर दूसरी और लोगों की बातें सुनकर उससे भी ज़्यादा वाली चीज़ें करता है, जिससे कि पहले वाले का मामला थोड़ा हल्का पड़ जाए। तो समझदारी तो यही है कि दोनों की तरफ से पहले अपनी अपनी फ़ाइल जो है ना वापस ले ली जाए, कंप्लेन वापस ले ली जाए और बैठकर मामले को सुलझाया जाए। लेकिन हमने जो सुना, आप उसमें बार बार कह रही हैं कि नहीं, हाँ वो नाक रगड़ के माफ़ी मांगेंगे, पैर पकड़ के माफ़ी मांगेंगे, तो उन्होंने बोल दिया ना कि पंचायत के ऊपर छोड़ दो। अगर पंचायत कहती है दोनों तरफ का मामला सुन के कि हमें पैर पकड़ के माफ़ी मांगनी चाहिए, तो हम पैर पकड़ के माफ़ी मांग लेंगे। लेकिन माफ़ी मांगने का जो पहली बात आई थी ना, आपने खुद अपनी ननद के सामने ये वीडियो में बोला है कि नहीं वो माफ़ी मांगे हमसे और हम उनको माफ़ी मांगेंगे, वो पैर पकड़ के माफ़ी मांगे। तो आप भूल जाती हो क्या अपलोड करके कि आपने क्या अपलोड किया था। और रही बात इस चीज़ की कि बार बार ये कह रही हो कि वो सोर्स लगा रहे हैं, तो देखो भाई, जैसे आप परेशान हो रहे हो ना कि हम बाहर नहीं जा सकते, हम पे केस चल रहा है, हम भी बीस हज़ार बार ये सब चीज़ें आपके मुंह से सुन चुके हैं कि हम पे केस चल रहा है, अभी हम ये काम नहीं कर सकते, हम पे केस चल रहा है, अभी हम बता नहीं सकते, हम पे केस चल रहा है तो हम ये नहीं कर सकते, हम पे केस चल रहा है तो हम वो नहीं कर सकते। तो जितने एक्सक्यूजेज आप दे रहे हो ना, सामने वाला बंदा भी इसी तरह से फंसा हुआ है। जैसे आपके दोनों बच्चे, लाला जी, इन सब पे केस हुआ हुआ है और आप बहुत सारी बाउंडेशन में हो। ऐसे ही सामने वाली पार्टी भी बाउंडेशन में है, ना कहीं आ सकते ना जा सकते। उनको जो भी उनको भी प्रॉब्लम भी हो रही होगी तो अगर वो ये कह रहे हैं और कहीं से भी पहल हुई, मैं तो ये कह रही हूँ कहीं से भी पहल हुई, देखो अगर आप समझदार हो तो इन सारी चीज़ों को कोर्ट कचहरियों में ना ले जाकर ना बच्चों का भविष्य बर्बाद होने दें और ना ही गोलू गोल्डी के मामा और उनका जो कज़न है उनका भविष्य बर्बाद होने दें। अपनी अपनी एफआईआर जो है वो वापस ले लें, बैठ के पंचायत में बात कर लें। अगर आपको चाहिए और पंचायत को लगता है कि किस तरफ की गलती है, कैसी गलती है, तो वो बोल तो रही हैं कि हाँ ठीक है, अगर पंच बोलते हैं तो हम माफ़ी मांगने को तैयार हैं। लेकिन आपने तो अपनी रिकॉर्डिंग में जब वो जो रिकॉर्डिंग सुनी थी उसमें तो कुछ भी नहीं था। जब ये बात बोली गई थी और बाबूजी ने साफ साफ सवाल में आपने पूछा था कि अगर बसंती अपनी कंप्लेन वापस ले लेगी तो क्या तुम भी अपनी कंप्लेन वापस ले लोगे? आप अपनी कंप्लेन वापस लेने को तैयार नहीं हो, लेकिन एक ही बात पे अड़ी हुई हो कि जब चीर हरण हुआ है, कितना बड़ा शब्द है चीर हरण, ये नाम भी आप बार बार यूज़ कर रहे हो कि जब चीर हरण हुआ है तो उसका तो फल मिलना ही चाहिए, हमें सज़ा मिलनी चाहिए और अब तो कोर्ट में जाएगा केस। तो ना तो आप पीछे हट रहे हो अपनी शर्तों पे और ना आप उनको पीछे हटने दे रहे हो। तो कहीं से कोई तो शुरुआत हो, वो भी वहाँ पे परेशान है और आप भी यहाँ पे परेशान हो। आप ये तो देखो ज़रा कि जिसने भी ये अकल दी है उन्होंने आपकी एफआईआर के काउंटर में वो एफआईआर करवाई गई है और वो भी इसलिए करवाई गई है जिससे कि कानूनी कार्रवाई हो सके। पहले आपकी तरफ से लोगों को, उन लोगों को, इतने सारे लोगों को एफआईआर कराई गई और इतने सारे लोग उसमें फंस गए, तो भाई इनको भी तो अकल देने वाले बहुत सारे लोग होंगे। तो जैसे आपने अपनी अकल से काम किया वैसे इन्होंने अपनी अकल से काम किया, लेकिन उससे नुकसान किसका हो रहा है? आप दोनों लोगों का आपस में नुकसान हो रहा है। और रही बात रिएक्शन चैनल वालों की, तो भाई रिएक्शन चैनल वाले सबूत के तौर पर जाके बातें करते हैं, जो भी सबूत पेश कर देता है, आप दिखा दिया होता, आपने वीडियो रिकॉर्डिंग दिखा दी होती, आपने फुटेज दिखा दी होती, या आपने अपनी एफआईआर दिखाई होती। आपने तो अपनी एफआईआर तक भी नहीं दिखाई। आपने एफआईआर दिखाई कौन सी, जो इनकी तरफ से की गई है, लेकिन आपने अपनी तरफ की एफआईआर नहीं दिखाई। बातें तो आप बहुत सारी और समझदारी की कर रहे हैं, लेकिन प्रूफ किसी भी चीज़ के नहीं है। आप हर चीज़ के लिए कहते हैं अभी हम ये नहीं करेंगे, अभी हम वो बाद में करेंगे, अभी हम ये करेंगे। तो मामले को सॉर्ट करने की कोशिश करो, मामले को सुलझाने की कोशिश करो। आप भी अपनी कंप्लेन वापस करो और उनसे भी कहो कि वो भी अपनी कंप्लेन वापस कर लें और बैठकर मामले को पंचायत में बैठ के मामले को सॉर्ट कर लें। अब आप क्यों पंचायत से घबरा रही हो? क्योंकि पंचायत का नाम तो आपने ही पहले लिया था कि हमें पंचायत करनी है, पंचायत में बिठाना है, ये करना है। और वैसे भी गाँव में ज़्यादातर इन्हीं चीज़ों पर होता है कि कोर्ट कचहरियों के बस चक्कर ही काटते रह जाते हो, सोल्यूशन ज़्यादा मिल नहीं पाता है। इधर आपके बच्चे दोनों, इधर आपके लाला जी, वो सब इन सब चीज़ में इन्वॉल्व हो, तो भाई इन सब चीज़ों से छुटकारा पाओ और आप भी अपने काम में जुटो और उनको उनके काम में रहने दो। रही बात उनके काम की, आपने उनको रास्ता दिखाया, चलो बहुत बड़ी बात है कि आपने रास्ता दिखाया। और ऐसे ऐसे बहुत सारे व्लॉगर्स हैं जो किसी का एक का चैनल जब चल पड़ता है तो उनके घर, ख़ानदान, रिश्तेदार सब व्लॉगर बन जाते हैं। और मोस्टली ज़्यादातर यही है, चाहे फिर उठाकर किसी भी बड़े व्लॉगर को देख लो। अगर उन्होंने अपना चैनल क्रिएट कर लिया था तो आपको क्या ज़रूरत थी उनके चैनल पर कॉपीराइट स्ट्राइक देने की, ये देने की, वो देने की? भाई उनको उनकी ज़िंदगी जी लेने देते। जितना दिन का आपके साथ लिखा हुआ था उनका दाना पानी काम करना, उतना दिन उन्होंने आपके साथ काम कर लिया। अब अगर वो अपना खुद का कुछ करना चाहते हैं, या तो आप उनको संतुष्टि वाला करने देते, उनको उतना पैसा दे दिया होता जिससे कि उनका घर पानी, खर्चा पानी चलता रहता। लेकिन अगर आप उनको इतना कम दे रहे थे तो जिससे उनका नहीं चल रहा था, तो वो कोई ना कोई तो नया रास्ता देखते। जैसे मैंने कहा, इन्होंने अब ये एफआईआर का कुछ नया जोड़ लिया, उन्होंने कहा कि हम जैसे इन्होंने एफआईआर करी है कि हम कुछ ऐसी एफआईआर करेंगे कि हमारा वाला केस ज़्यादा मजबूत हो जाए, तो वैसे ही उन्होंने चैनल के बारे में भी सोचा कि भाई अगर ये हमें इतना पैसा नहीं दे रहे तो फिर हम अपना करेंगे, तो उनको करने दिया होता। क्या ज़रूरत थी आपको उन पर कॉपीराइट स्ट्राइक भेजने की? क्या ज़रूरत थी आपको ये कहने की कि बिज़नेस तो ये हमारा है, हमारा यूट्यूब है, हमने तुम्हें रास्ता दिखाया। ये तो बात तो आप आज की वीडियो में भी बोल रहे हो कि नहीं वीडियो यूट्यूब पे हमने काम करा है, किसी को हमने सड़क से उठा के अंबानी बना दिया है। तो अनीता जी अंबानी तो कोई नहीं बन सकता, अंबानी तो सिर्फ एक ही है। हाँ इतना ज़रूर है कि कोई सब कोई होता है अपनी ही मेहनत का खाता है। वो मेहनत कर रहे हैं अपनी मेहनत का खा रहे हैं, आप मेहनत कर रहे हो अपनी मेहनत का कर रहे हो, और मैं मेहनत कर रही हूँ तो मैं मेरी मेहनत का खा रही हूँ। हाँ लेकिन ये बात ज़रूर है कि जो भी प्रूफ होते हैं ना, प्रूफ के तौर पर ही हमारा रिएक्शन भी होता है। आप भी तो प्रूफ पेश कर सकते हो ना, रिकॉर्डिंग पेश कर सकते हो, जब लड़ाई झगड़ा हो रहा था तब की रिकॉर्डिंग भी पेश कर सकते हो, क्योंकि आप ही तो कह रहे थे कि दरवाजे पर कैमरा लगा है, उसमें रिकॉर्डिंग हुआ है, कुएँ का रिकॉर्डिंग हुआ है, और जब दीपक जी का ऐसा हुआ था वो भी हुआ था। तो बहुत कुछ बहुत कुछ आपने रिकॉर्डिंग के बारे में बोला, लेकिन निकला कुछ नहीं, क्योंकि अभी तक भी कुछ भी ऐसी चीज़ें निकल कर आई नहीं है। और बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो आपकी तरफ से लेट दे, लेट देर सवेरे वो सब रिप्लाई आते हैं। तो या तो अपनी चीज़ों को पेश करें और सामने से अपलोड करें और दिखाएं, और या फिर अगर बड़प्पन वाली बातें करती हो तो थोड़ा सा और बड़प्पन दिखाइए और इन सारी चीज़ों को, मामले को अपने घर में बैठकर ही सॉर्ट कीजिएगा। और हो सके तो आपकी जो नंदे हैं वो सक्षम हैं, एक तो उनमें से कोई भाई पंचायत में भी हैं, तो पंचायत में बैठिए, बैठकर मामले को सॉर्ट कीजिए, बाबूजी के साथ मिलकर बैठकर बात कीजिए। क्यों किसी और को मौका देते हो ये सारी बातें करवाने का? अगर आप इतनी ही समझदारी की बात करते हैं कि हमारे घर की इज्जत है और वो सोचती है कि उसका अकेला घर है, हम सोचते हैं हमारा अकेला घर, तो अलग अलग नहीं है, एक ही घर है। अगर एक ही घर की इतनी फिक्र है तो क्यों घर को इतना ख़राब होने दे रहे हो? ऐसे और बहुत सारी बातें अनीता जी ने अपनी चौंतीस मिनट की वीडियोस में बोली है, तो बहुत सारी और चीज़ें हैं जो हम आपके साथ शेयर करेंगे नेक्स्ट पॉडकास्ट में। ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ। Till then bye bye.